Hello everyone, welcome to Pinnacle video course. Pinnacle video course में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। I hope कि आपकी जो पढ़ाई है, आपकी जो तैयारी है वो बहुत अच्छी चल रही होगी और हम लोग ने जो polity का लेक्चर स्टार्ट किया है उसमें हम लोग बहुत अच्छे से आगे बढ़ रहे हैं। I hope कि जो पिछली क्लासेस हमने लिए हैं उसकी जो रिविजन्स है वो काफ़ी अच्छे से आप कर रहे होंगे, क्योंकि हमने सिटीजनशिप का हो, बेसिक जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का डॉक्यूमेंट्स था उससे रिलेटेड हो, सोर्सेस ऑफ जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो टॉपिक्स जो हैं वो सारे हमने कवर किए हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि वो जो जो टॉपिक्स में जो फैक्ट्स हैं वो आप याद कर रहे होंगे, उसको अच्छे से बार बार रिवीजन कर रहे होंगे, क्योंकि जो भी फैक्ट्स मैंने आपको बताया है, स्पेशली मैंने जो भी स्पेशल इम्फेसिस देख के आपको बताया है, वो सारे क्वेश्चंस डेफिनेटली आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। सो आइए आज फिर से एक नए वीडियो लेक्चर में एक नए टॉपिक को लेते हैं और आज जो टॉपिक है वो हमारे संविधान का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको हम लेने जा रहे हैं और वो टॉपिक है none other than fundamental rights. मूल अधिकार जो है वो हमारे संविधान का फंडामेंटल टॉपिक है, फंडामेंटल न्यू है, बेसिक न्यू है, it is the soul, कुछ भी कह लो आप इसको, जो फंडामेंटल राइट्स है वो बहुत ज़रूरी है। फंडामेंटल राइट्स को लेके हमारे जो संवैधानिक जो निर्माता थे उनके कॉन्सेप्ट्स बहुत क्लियर थे, तो उन्होंने इतने खूबसूरत खूबसूरत प्रोविजंस बना के रखे हैं जो उसके बारे में हम बात करेंगे। और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोगों से बहुत लोगों को बहुत कुछ पता नहीं होगा, तो आज के लेक्चर्स में हम हर एक चीज़ को सीखेंगे और मुझे पूरी उम्मीद है कि आज आप यहाँ से कुछ सीख के जाओगे, ठीक है। तो आइए फंडामेंटल राइट्स के चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। सो बेसिकली जो फंडामेंटल राइट्स है it is part three of the Indian constitution. तीसरा जो पार्ट है कॉन्स्टिट्यूशन का उसमें ये मेंशन है और इसके बारे में हम आगे स्लाइड्स में देखते हैं कि क्या क्या प्रोविजंस जो है इसके बारे में लिखे हैं, ठीक है। सो, क्या कहता है जो very it is very first line about fundamental right is fundamental rights are enshrined in part three of the constitution. जो पहला लाइन है वो क्या कहता है कि जो आपका फंडामेंटल राइट है वो कहाँ मेंशन है, वो मेंशन है पार्ट थ्री में। ये प्लीज आप लोग याद कीजिए, एकदम रट जाइए। आर्टिकल ट्वेल्व टू थर्टी फाइव ये भी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में। आर्टिकल ट्वेल्व टू थर्टी फाइव की जगह थर्टीन टू थर्टी सिक्स, फोर्टीन टू थर्टी टू, इस तरह से चार ऑप्शन देंगे, आप कंफ्यूज जाएंगे। सो प्लीज इसको याद कीजिए, आर्टिकल ट्वेल्व टू थर्टी फाइव क्या है, आर्टिकल ट्वेल्व टू थर्टी फाइव याद है, बिल्कुल क्लियर, बहुत बढ़िया। This part of the constitution is described as Magna Carta of India. जब हम लोगों ने पैंसठ सौ का जो एमसीक्यूज है वो किया है तो उस समय हमने इसको डिस्कस किया था कि फंडामेंटल राइट्स को मैग्ना कार्टा भी कहते हैं। मैग्ना कार्टा इसलिए कहते हैं, इसको हम लोग देखेंगे।
It is also called Magna Carta. किसको? फंडामेंटल राइट्स को। तो इसको प्लीज आप लोग याद रखिएगा कि fundamental rights are also called Magna Carta. और इसके पीछे इतिहास है, एक जो किंग थे उन्होंने अपने सिटीजन को कुछ राइट्स दिए थे, तो उस समय उस राइट्स को मैग्ना कार्टा कहा गया था, इसलिए फंडामेंटल राइट्स को भी मैग्ना कार्टा कहते हैं। So fundamental rights are borrowed from the constitution of United State of America. मैंने कहा है कि हमारे संविधान के जो सोर्सेज हम कर रहे थे, तो मैंने बताया था कि हमारा जो संविधान है it is in the borrowed constitution, ठीक है। क्या किया गया है? बोरो किया गया। बहुत सारे जो प्रोविजंस हैं अलग अलग स्टेट्स हमने क्या किया है? बोरो किया है। So the fundamental rights were borrowed from United States of America, ठीक है। जो मौलिक अधिकार हैं इसको कहाँ से लिया गया है? इसको लिया गया है अमेरिका से, ठीक है। जो मौलिक अधिकार हैं it has been borrowed from America. Part three article 12 to 35, ये बिल्कुल आप नहीं भूलेंगे, ठीक है, ये बिल्कुल आप नहीं भूलेंगे क्योंकि प्रश्न आएगा तो यही प्रश्न आएगा। आर्टिकल 12 से 35 के साथ तीन कॉम्बिनेशन बना के आपको दिया जाएगा, 13 से 32, 14 से 28, 16 से 34, और उसमें आप कंफ्यूज हो जाओगे, प्लीज याद कर लीजिए 12 से 35, ठीक है, 12 से 35 प्लीज याद कर लीजिए। Okay, let's move to next question, next slide in fact, yes. So अभी हम क्या देखेंगे कि कितने फंडामेंटल राइट्स हैं, कितने ग्रुप्स में डिवाइडेड हैं, किस किस नेचर के फंडामेंटल राइट्स हैं, मौलिक अधिकार हैं, और कौन से राइट जो हैं वो हमें किस किस तरह के अनुमति और स्वतंत्रता देते हैं। So there are basically six fundamental rights. मौलिक अधिकार जो है निम्नतः छह प्रकार के होते हैं, छह प्रकार के सिक्स फंडामेंटल राइट्स हैं, ठीक है। So right number one is talk about right to equality, article 14 to 18, ठीक है। राइट टू इक्वालिटी जो है वो आर्टिकल 14 टू 18 है। जो समानता का अधिकार है वो अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक इसके बारे में बात करता है। यस, उसके बाद क्या है हमारा सेकंड? सेकंड है हमारा फ्रीडम, स्वतंत्रता का अधिकार, राइट टू फ्रीडम, आर्टिकल 90 टू 22, ठीक है, आर्टिकल 90 टू 22। एक ओवरऑल व्यूज जो है वो हम ले रहे हैं, चीजें हम एक्सप्लेन करेंगे, एक एक आर्टिकल हम लोग एक्सप्लेन करेंगे, डिस्कस करेंगे। अभी जो ग्रुप ऑफ आर्टिकल्स है उसको देख लेते हैं। So the second group of articles talks about right to freedom, स्वतंत्रता का अधिकार, जो कि आर्टिकल 19 से 22 के बाद के अंदर निहित है, ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन मतलब शोषण के विरुद्ध अधिकार, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन मतलब शोषण के विरुद्ध अधिकार, और इसका जो आर्टिकल है वो है 23 एंड 24। जो आर्टिकल 23 एंड 24 है दैट टॉक्स अबाउट एक्सप्लॉइटेशन जो है उसके अगेंस्ट जो राइट है उसके बारे में। Then right to freedom of religion मतलब धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार जो है उसके बारे में अनुच्छेद 25 से 28 में चीज़ें मेंशन है, उसके बारे में अनुच्छेद 25 से लेकर 28 में चीज़ें मेंशन है। और उसके बाद क्या है, उसके बाद है cultural and educational rights. So cultural and educational rights are article 29 and 30।
And then the most important article, most important rights of Indian Constitution under part 3 of the Constitution is right under Article 32, that is constitutional remedies. मतलब इन सारे आर्टिकल के, इन सारे राइट में से किसी का उल्लंघन होता है तो इस राइट के रीइंफोर्समेंट के लिए आप सुप्रीम कोर्ट अंडर आर्टिकल 32 और हाई कोर्ट उच्च न्यायालय अंडर आर्टिकल 226 के तहत जा सकते हैं और आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। ये अपने आप में एक फंडामेंटल राइट है, ठीक है। आप खाना आपको दिया जाएगा, ये आपका एक मौलिक अधिकार है, और अगर आपका खाना कोई छीनता है तो आप कंप्लेन कर सकते हैं, ये भी अपने आप में मौलिक अधिकार है। तो मौलिक अधिकार को प्रोटेक्ट करने के लिए भी मौलिक अधिकार की जरूरत होती है, तभी तो मौलिक अधिकार की प्रासंगिकता है, उसकी वैल्यू है, उसकी इंपॉर्टेंस है। अगर ये नहीं रहता तो क्या इन राइट्स की वैल्यू रहती? अगर ये राइट्स आपका उल्लंघन होता तो आप कहाँ जाते? तो सुप्रीम कोर्ट जाना भी आपका एक मौलिक अधिकार है। इतने खूबसूरत आर्टिकल्स हैं जो हमारे संविधान में मेंशन है, ठीक है। आइए let's move to next slide, अपने अगले स्लाइड की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि क्या हम बात करें। So originally the constitution also included right to property, जिसके बारे में हमने ऑलरेडी एमसीक्यू वाले क्वेश्चंस जो फॉर्म वीडियो कोर्सेस है उसमें डिस्कस किया है, इसमें डिटेल से डिस्कस करते हैं। क्या कह रहा है? कह रहा है कि मूल रूप से संविधान में संपत्ति का अधिकार जो है वो भी था अनुच्छेद 31 के अंतर्गत, और कुल सात मौलिक अधिकार शामिल थे। एक जब समय था जब जो टोटल जो मौलिक अधिकार थे वो कितने थे? वो थे सात, वो थे आपके टोटल सात। हालांकि इसे चौवालीसवें संशोधन अधिनियम 1978 द्वारा मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया, ठीक है। क्या किया गया? But it was deleted, it was deleted, removed, done away from the list of fundamental rights. इसको जो मौलिक अधिकार की सूची है उससे बाहर निकाल दिया जाता है। Under which amendment? Under forty fourth amendment act 1978। Very important fact, बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट है, प्लीज इसको ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको ध्यान दीजिएगा। अगर आपसे कोई पूछे कि जो संपत्ति का अधिकार है उसको कैवे संवैधानिक संशोधन अधिनियम से हटाया गया, तो आपको बताना है, क्या बताना है आपको? चौवालीसवें संवैधानिक संशोधन इन 1978, ठीक है, इन 1978। अच्छा, उसके बाद क्या कह रहा है कि इस संपत्ति के अधिकार को संविधान के भाग 12 के अनुच्छेद 300 ए के तहत कानूनी अधिकार जो है बना दिया गया। सो, जो राइट टू प्रॉपर्टी है उसका कैसे नेचर चेंज हुआ? पहले वो आपका मौलिक अधिकार था under article 31 of part 3, yes 31 of part 3, और यहां से इसको हटा के क्या बना दिया गया? इसको बना दिया गया आपका कानूनी अधिकार।
ये देखिए क्या लिखा है, इसको बना दिया गया कानूनी अधिकार under article 300 A of part 12। ठीक है, तो पहले क्या प्रोविजन था कि जब भी आपके जो मूल अधिकार हैं, जैसे कि आपके राइट टू प्रॉपर्टी हुआ करता था, तो कभी भी आपका प्रॉपर्टी अगर कोई आपसे छीनता है, कोई स्टेट कोई गवर्नमेंट आपसे लेती है, तो उस एवज में, उस केस में आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते थे। लेकिन ये अब आपका क्या हो गया, ये हो गया आपका लीगल राइट। जब आपका ये लीगल राइट हो गया, इट मीन्स अगर state in the betterment of the society या समाज के लिए, कंट्री के लिए रोड बनाती है, कुछ भी कंस्ट्रक्शन करती है और आपके ज़मीन का अधिग्रहण होता है, तो then you cannot use article 32, you cannot use article 32। ये लीगल राइट है, मतलब कानूनी ढंग से आपसे ज़मीन लिया जा सकता है, लेकिन हाँ अब ये फंडामेंटल राइट नहीं है जहाँ पे आप सुप्रीम कोर्ट पहुँच सकते थे। ठीक है, सो ये जो है चेंजेस जो है राइट टू प्रॉपर्टी को लेके हमारे संविधान में हमें देखने को मिला था। ठीक है, क्लियर है, समझ में आ रही चीज़ें? Yes, let's move to next slide. अपने अगले स्लाइड में देखते हैं हमें क्या पढ़ना है। So the next article is article 12। Article 12 से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आर्टिकल 12 में क्या लिखा है। सो आर्टिकल 12 क्या कहता है, अनुच्छेद जो 12 है वो क्या कहता है। So article 12 defines the state legislative and executive organs of the union government and state government, all local authorities and statutory and non statutory authorities. ठीक है, सो अनुच्छेद 12 जो है राज्य, संघ सरकार और राज्य सरकार के विधायी और कार्यकारी अंग सभी स्थानीय प्राधिकरण और वैधानिक और गैर संवैधानिक प्राधिकरण को परिभाषित करता है। ठीक है, ये क्या करता है, ये डिफिनेशन देता है किसका, स्टेट का देता है डिफिनेशन, यूनियन गवर्नमेंट का, स्टेट गवर्नमेंट का, जितने भी लोकल अथॉरिटीज़ हैं उनका, और स्टेटरी एंड नॉन स्टेटरी जो बॉडीज़ हैं, अथॉरिटीज़ हैं, उनके बारे में जो परिभाषा है वो आपको बारह में दिए गए हैं। सो स्टेट क्या होता है बेसिकली, उसका जो परिभाषा आपको मिलेगा वो कहाँ मिलेगा, वो मिलेगा आर्टिकल बारह में। क्योंकि स्टेट को क्या है, state has to protect the fundamental rights of the citizen और the state cannot take away the fundamental rights of the citizen. मतलब राज्य के पास ये अधिकार नहीं होगा कि आपके फंडामेंटल राइट्स को वो आपसे हटा दे, आपसे छीन ले। तो जो राज्य का परिभाषा है ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि अनलेस अनटिल जब राज्य को आप नहीं जानेंगे कि कौन कौन सी चीज़ें राज्य के अंतर्गत आते हैं, तो आपका राइट कौन ले जा रहा है, वो कैसे आप सुप्रीम कोर्ट अप्रोच करोगे। इसलिए यहाँ पे बहुत ज़रूरी हो जाता है कि हम राज्य को डिफाइन करें, हम राज्य को परिभाषित करें कि राज्य से क्या मतलब है हमारे संविधान में। ठीक है, आइए अगले स्लाइड में देखते हैं। सो आर्टिकल 13।
आर्टिकल 13 में आते हैं, it describes the means for judicial review. ठीक है, अनुच्छेद 13 जो है यह न्यायिक समीक्षा के साधनों का वर्णन करता है। ठीक है, क्या कहता है? It enjoins a duty on the Indian state to respect and implement the fundamental rights. ठीक है, it also states the rule of law that is no person is above law. ठीक है, आर्टिकल 13 कहता है कि यह मौलिक अधिकार और सम्मान करने और उसे लागू करने के लिए भारतीय राज्य पर एक कर्तव्य जोड़ता है। मतलब this is the responsibility of the state to implement the fundamental rights. ठीक है, आर्टिकल 13 कहता है in the respect of state to implement the fundamental rights, मतलब राज्य का ये अधिकार है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप फंडामेंटल राइट्स को इंप्लीमेंट करो। ठीक है, यह कानूनी व्यवस्था को दर्शाता है, अर्थात कोई भी व्यक्ति कानून से ऊपर नहीं है। आर्टिकल 13 कहता है कि there is a rule of law और कोई भी इंसान जो है वो कानून के ऊपर नहीं है। ये जो चीज़ें हैं ये आर्टिकल 13 में मेंशन है। ठीक है, ये सब बेसिकली एक डिटेल एक्सप्लेनेशन है लॉज का, स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी का, क्योंकि फंडामेंटल राइट जो है वो एक बहुत कॉम्प्लेक्स राइट है, उसमें थोड़ी सी भी लूप होल्स आप छोड़ोगे तो उसका उल्लंघन हो सकता है। इसलिए हर एक चीज़ों को एक्सप्लेन किया गया कि लॉ क्या होता है, स्टेट कौन कौन से होते हैं, ठीक है, इन सब चीज़ों को डिटेल वे में यहाँ पे देखा जा सकता है। Yes, let's move to article 14। तो आर्टिकल 14 जो है यहाँ से हमारा मेन जो है वो राइट है स्टार्ट होता है। सो आर्टिकल 14 जो है वो कहता है equality before law and equal protection law, मतलब विधि के समक्ष समानता और विधि का सम्मान संरक्षण, इसकी बात जो है वो आर्टिकल 14 करता है। यस, मतलब आप कानून के सामने इक्वल होंगे, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा और कानून आपको इक्वल प्रोटेक्शन देगा, ठीक है, इक्वल जो है संरक्षण देगा। ठीक है, नाउ आर्टिकल 15 कहता है कि धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म के स्थान के आधार पर भेदभाव का निषेध होगा। मतलब आर्टिकल 15 क्या कह रहा है? आर्टिकल 15 के बारे में पहले बात किया है कि आर्टिकल 15 पे एक मूवी भी आई हुई है। आर्टिकल 15 कह रहा है कि prohibition of discrimination on the ground of religion, race, on the ground of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। मतलब इन आधार पे आपके साथ कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकता है, कोई भी भेदभाव नहीं होगा, और ये आर्टिकल 15 में मेंशन है। ठीक है, आर्टिकल 16 क्या कहता है? आर्टिकल 16 कहता है equality of opportunity in public employment, मतलब सार्वजनिक रोजगार में अवसर की समानता। जो भी ऐसा रोजगार का क्षेत्र है जो समान है, जैसे गवर्नमेंट जॉब है, तो यहाँ पे जो रोजगार होगा उसकी इक्वल जो अपॉर्चुनिटी है आप सभी को दी जाएगी, ये लिखा है आर्टिकल 16 में। ठीक है, सार्वजनिक रोजगार में अवसर की जो समानता है उसके बारे में।
आर्टिकल 17 क्या कहता है? आर्टिकल 17 कहता है एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी। जो उन छुआछूत है इसका उन्मूलन का जो बात है वो आर्टिकल 17 है। मतलब अगर आप अभी के समय में किसी से भेदभाव करोगे रंग के आधार पे, छुआछूत के आधार पे, तो आपको जो है आप कहीं ना कहीं आप उसके मूल अधिकार फंडामेंटल राइट का उल्लंघन कर रहे हो, ठीक है। So it is mention in article 17 और ये इसके एबोलिशन की बात करता है, ठीक है, ये इसके एबोलिशन की बात करता है। नाउ आर्टिकल 18, आर्टिकल 18 क्या करता है? तो article 18 talks about abolition of titles, titles except the military titles, ठीक है, मिलिट्री एंड एकेडमिक्स। जैसे एकेडमिक्स में मिलते हैं डॉक्टर वाले टाइटल, कोई भी जो पीएचडी होल्डर है उसको डॉक्टर कहते हैं। उसी तरह मिलिट्री में बहुत सारे टाइटल्स मिलते हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर या जनरल ऐसे, तो वो टाइटल्स तो वैलिड हैं। लेकिन आप पहले के ज़माने में देखते थे राजा साहब, इस तरह से महान महान नाम दिए जाते थे, तो वो जो है उसके एबोलिशन के बात बात करता है आर्टिकल 18। उस जो टाइटल है वैसे टाइटल जो राजा महाराजा को दिए जाते थे उसके एबोलिशन की बात करता है आर्टिकल 18। सो ये सारे जो हैं वो राइट टू इक्वालिटी के अंदर आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। जब ये सब चीज़ें सारे फॉलो होंगी तो सोसाइटी में अपने आप जो है इक्वालिटी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। Yes, let's discuss article 90, that is right to freedom. स्वतंत्रता का अधिकार जो है वो आर्टिकल 19 से 22 से आप देख सकते हैं। ये जो ग्रुप ऑफ आर्टिकल है ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। ये जो ग्रुप ऑफ आर्टिकल है ये भी आप याद रखिएगा, क्योंकि आपसे ये भी तो प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो राइट टू फ्रीडम है वो किस ग्रुप ऑफ आर्टिकल के अंतर्गत आता है, ठीक है। सो आर्टिकल 19 क्या कहता है? आर्टिकल 19 कहता है protection of certain rights regarding the freedom of speech ETC. Article 19 कहता है कि प्रोटेक्शन ऑफ सर्टेन राइट्स, कुछ जो राइट्स हैं उनका प्रोटेक्शन होगा किस संदर्भ में? फ्रीडम ऑफ स्पीच के संदर्भ में, ठीक है। और इसमें आपकी जो फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है, आपका जो व्यक्तिगत अभिव्यक्ति की जो स्वतंत्रता है उसके लिए टोटल छः जो अधिकार हैं वो दिए गए हैं। सो क्लॉज 19 A B C D E F करके सारे हैं, उस सबको देखते हैं, ठीक है। सो आर्टिकल 19 के अंदर जो 19 ए है वो क्या कहता है? Right to freedom of speech and expression, ठीक है। मतलब right to freedom of speech and expression का अर्थ है कि आपको बोलने की स्वतंत्रता है और आपके अंदर जो भी भावनाएं हैं उसको एक्सप्रेस करने की जो स्वतंत्रता है वो आपको संविधान देता है। मतलब आपके अंदर जो चीज़ें हैं वो आप बोल सकते हो। देखिए जो रिस्ट्रिक्शंस होता है वो तो होता ही है, किसी को बोलने का अधिकार मतलब ये तो नहीं होता कि किसी को आप अपशब्द बोल सकते हो, लेकिन आप आपकी जो अंदर की अभिव्यक्ति है उसको आप क्या कर सकते हो, उसको एक्सप्लोर कर सकते हो, उसको बाहर निकाल सकते हो, उसको आप बोल सकते हो, इससे आपको कोई नहीं रोकेगा। तो स्पीच और एक्सप्रेशन का जो राइट है वो आपको है। In 2020 the Supreme Court of India stated that access to the internet is a fundamental right, ठीक है। ये स्पीच एंड एक्सप्रेशन, देखिए आजकल क्या होता है, आजकल जो हम अपना एक्सप्रेस करते हैं अपने अंदर की चीज़ें वो कहाँ करते हैं, वो व्हाट्सएप पे करते हैं, है ना। व्हाट्सएप जनरेशन के लोग हैं, आप सभी लोग जानते होंगे कि ज़्यादातर जो आजकल एक्सप्रेशन हो रहा है वो कहाँ होता है, वो व्हाट्सएप पे होता है, ठीक है।
सर जो कपाट बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहाँ पे हम अपने अभिव्यक्ति को दर्शाते हैं, हम अपने एक्सप्रेस करते हैं अपने आप को, ट्विटर हो या ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म है, यूट्यूब हो, किसी के माध्यम से। तो 2020 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो एक्सेस टू इंटरनेट है ना, जो इंटरनेट की फैसिलिटी है, it is also a fundamental right, ये एक मूल अधिकार है, ठीक है, it is a fundamental right. Clear है? सो 19A हो गया। 19B क्या कहता है? 19B कहता है कि right to assemble peacefully and without arms. Article 19B कहता है कि आपको ये अधिकार है कि आप कहीं भी एकजुट हो सकते हो, लेकिन आपके पास कोई आर्म्स एंड एमुनिशन, कोई हथियार नहीं होने चाहिए, ठीक है। पीसफुल ढंग से आप कहीं भी जा सकते हो, आपको कोई नहीं रोकेगा। इसकी बात करता है हमारा आर्टिकल 19B, ठीक है, इसकी बात करता है हमारा article 19B। Okay, next slide. Article 19C क्या करता है? आर्टिकल 19C कहता है कि you have right to form association और यूनियंस और कोऑपरेटिव सोसाइटी, ठीक है। कह रहा है कि संघ या यूनियन बनाने का आपको अधिकार है, आप संघ या यूनियन या सहकारी समिति जो है वो आप बना सकते हैं। इसको आपका अधिकार जो, इसका जो अधिकार है आपको 19 जो सी है वो आपको देता है, ठीक है। आर्टिकल 19 डी क्या कहता है? आर्टिकल 19 डी कहता है right to move freely throughout the territory of India, मतलब पूरे इंडिया में आपको किसी भी जगह जाने का अधिकार है, आपको कोई नहीं रोकेगा, ठीक है, आपको कोई नहीं रोकेगा अपार्ट फ्रॉम रीजनल रिस्ट्रिक्शंस। दो लेजिटिमेट रिस्ट्रिक्शंस होते हैं कुछ रीजन्स में, जैसे कि मान लो कि कुछ दिन पहले आपने सुना होगा एक ट्राइब से अंडमान एंड निकोबार में, तो वहाँ पे जो मेन लैंड वो जो उनका एरिया है वहाँ जाना जो है वो रिस्ट्रिक्शन लगा दिया गया था, क्योंकि कहीं ना कहीं वो जो है वो नेचुरली रहते हैं और हम लोग बहुत सारे ऐसे बीमारी को कैरी करते हैं, तो हम तो इम्यून हैं क्योंकि हमारी इम्यूनिटी डेवलप हो गई है, और वो लोग जो हैं जो अंडमान के ट्राइब्स हैं वो बहुत दिनों से उनकी एक्सपोजर नहीं हुई है, तो उनके बीमार होने का खतरा होता है, इसलिए इस तरह के जो रिस्ट्रिक्शन है उसको लगाया जा सकता है। लेकिन apart from this, this right talks about कि आप पूरे इंडिया के किसी भी टेरिटरी में कहीं भी जा सकते हैं, इसमें कोई भी आपको रोक टोक नहीं होगा। यस, आर्टिकल 19 ई क्या कहता है? Right to reside and settle in any part of the territory of India. अनुच्छेद 19 कहता है भारत के किसी भी क्षेत्र में रहने और बसने का जो अधिकार है वो आपके पास है। भारत के किसी भी क्षेत्र में रहने और बसने का जो अधिकार है वो भी आपके पास है। Right to reside and settle in any part of the territory of India. Clear है? समझ में आ रही चीजें? ओके।
Yes, so we have an article, a very interesting fact. Article 19 F जो था, मैंने आपको पहले बताया था, जो हमारा संशोधन हुआ था चौवालीसवां, उसके पहले जो राइट टू प्रॉपर्टी था वो क्या था, फंडामेंटल राइट था। लेकिन यहाँ पे क्या है, राइट टू प्रॉपर्टी जो है ओमिटेड है, मतलब हटा दिया गया है यहाँ से। इसकी जगह इसको आर्टिकल 300 ए में लीगल राइट बना दिया गया। यहाँ से निकाल के यहाँ डाला और जहाँ एक फंडामेंटल राइट था इसको यहाँ पे लीगल बना दिया, लीगल राइट बना दिया, और ये जो है 19 एफ जो है वो रद्द हो गया। ठीक है, तो the next article is article 19 G. Article 19 G, so क्या कहता है आर्टिकल 19 जी? आर्टिकल 19 जी कहता है कि right to practice any profession और to carry on any occupation, trade और बिजनेस। क्या कहता है? कोई भी पेशा करने या व्यापार करने का जो अधिकार है वो आपको है आर्टिकल 19 जी देता है। कोई भी पेशा, कोई भी व्यापार आप कर सकते हो, इसका जो अधिकार है वो आपको आर्टिकल 19 जी देता है, लेकिन वो गैर कानूनी पेशा नहीं होना चाहिए। कोई आपको ऐसा काम नहीं करना है जो अगेंस्ट द लॉ है, लॉ के जो अगेंस्ट है वो कार्य आप नहीं कर सकते हैं। लेकिन जो भी कार्य आपको लॉ परमिट करता है वो सारे कार्य आप कर सकते हैं, क्योंकि ये आपका एक मूल अधिकार है आर्टिकल 19 जी ऑफ पार्ट 3 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंतर्गत। ठीक है, क्लियर है? तो हमने जो राइट टू फ्रीडम है उसके अंतर्गत आर्टिकल 19 को देखा। अब हम लोग आर्टिकल 20 को डिस्कस करते हैं। 20, 21 जो दो आर्टिकल हैं उसको हम लोग डिस्कस करते हैं। तो आर्टिकल 20 क्या कहता है? आर्टिकल 20 कहता है right to protection in respect of conviction for offence. ठीक है, मतलब अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण का अधिकार। Right to protection in respect of conviction for offence, मतलब कोई भी आपको आपके ऊपर उपयोग अभियोग लगता है, ऑफेंस आपको लगता है, तो आपको अधिकार है कि आप अपने वकील को रख सकते हैं, वकील से कंसल्ट कर सकते हैं और इस समझ में जो सर्टेन आपके राइट्स है उसका प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, इसलिए कह रहा है right to protection in respect of conviction for offence. ठीक है, यस। और अब जो है एक बहुत ही जबरदस्त आर्टिकल आपके सामने आ रहा है, अनुच्छेद 21। अनुच्छेद 21 ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, protection of life and personal liberty. जब हमारे देश में आपातकालीन लगता है, इमरजेंसी लगता है, तो उस एवज में बहुत सारे जो राइट्स हैं वो क्या हो जाते हैं, निरस्त हो जाते हैं, वो रद्द हो जाते हैं, वो टेम्प्रेरी सस्पेंड हो जाते हैं। लेकिन आर्टिकल 20 और 21 ऐसे राइट जो हैं जो आपके क्या होते हैं, वो सस्पेंड नहीं होते हैं। ठीक है, वो सस्पेंड नहीं होते हैं किसी भी परिस्थिति में। सो क्या कह रहा है, right to health is a part and parcel of right to life and therefore right to health is a fundamental right guaranteed to every citizen in India under article 21।
जो राइट टू हेल्थ है, जो स्वास्थ्य का अधिकार है, ये भी एक तरह से मूल अधिकार है। ये बात जो है आर्टिकल 21 के अंदर निहित है। देखिए राइट टू लाइफ तो तभी पॉसिबल है ना जब आपको आपकी जो मेन ज़रूरतें हैं वो पूरा हो। अगर आपका हेल्थ अच्छा नहीं रहेगा तो आपकी राइट टू लाइफ की जो क्वालिटी है वो ख़राब होगी। और राइट टू लाइफ के अंतर्गत जो हेल्थ है वो अच्छा कब रहेगा, जब आपके आसपास इन्वायरमेंट अच्छा होगा। तो इन्वायरमेंट का जो राइट है, क्लीन इन्वायरमेंट, क्लीन एयर, ये भी एक तरह से मूल अधिकार है। तो सुप्रीम कोर्ट समय समय पे जो फंडामेंटल राइट्स हैं उसके खास करके जो आर्टिकल 21 है राइट टू लाइफ, इसमें बहुत सारे चेंजेस ला सकता है। जैसे राइट टू हेल्थ हो गया, कुछ दिन में राइट टू इंटरनेट भी बोल देगा कि राइट टू लाइफ है। तो ये जो है it is subject to the interpretation by the Supreme Court, वो इंटरप्रेट करता रहता है और धीरे धीरे जो राइट टू लाइफ का जो दायरा है वो बहुत बढ़ाते जाता है। और उसमें केवल ऐसा नहीं है कि कोई आदमी जो जी रहा है उसको जीने का अधिकार है, खाना, पानी, धन, सोना, जो भी उसको चीज़ ज़रूरत है और जो भी जीने के लिए ज़रूरत है वो सबको आर्टिकल 21 के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट है वो इंक्लूड करते जा रहा है। ठीक है, क्लियर है? आइए, सो आर्टिकल 21 ए क्या कहता है? The constitution 86 amendment act 2002 inserted article 21 A, ये नया आर्टिकल है जो जोड़ा गया है, to provide free and compulsory education to all children in the age group of 6 to 14। ये भी जो है एक फंडामेंटल राइट है उम्र 6 से लेकर 14 साल के जो बच्चे हैं उनको एजुकेशन प्राप्त करने का। ठीक है, और इसको कब जोड़ा गया है? इसको जोड़ा गया है आपको 86 अमेंडमेंट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, 2002 में। प्लीज़ इसको याद रखिएगा, आर्टिकल 21 ए को जो कि एजुकेशन से रिलेटेड है, इसको जोड़ा गया है छियासवां संशोधन के थ्रू 2002 में। ये प्रश्न है आपसे पूछा जा सकता है, तो प्लीज़ इसको याद रखिएगा। आर्टिकल 22 देखते हैं, protection against arrest and detention, that is to consult legal practitioner of a person choice. जब भी आपका अरेस्ट होता है या डिटेंशन होता है तो आपको एक वकील से कंसल्ट करने का जो अधिकार है वो आपको होता है। ठीक है, it is up to you to decide which kind of advocate you want, लेकिन ये जो राइट है वो आपको संविधान देता है under right to freedom, under right to freedom. ठीक है, क्लियर है? आइए नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। Yes, let's move to next slide. So here is article 23। So ये जो ग्रुप ऑफ आर्टिकल है it is about right against exploitation, right against exploitation, article 23 and article 24, article 23 and article 24। So right against exploitation मतलब जो है शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है वो आर्टिकल 23 और 24 जो है वो बात करता है। ठीक है, सो आर्टिकल 23 कह रहा है कि prohibition of human trafficking and forced labour, मतलब मानव तस्करी और जो बंधुआ मजदूरी होती है उसका निषेध करता है आर्टिकल 23, ठीक है। मतलब आपकी तस्करी नहीं हो सकती, आप तस्करी नहीं कर सकते। और जो एक फोर्स लेबर होता है, एक बॉन्डेड लेबर होता है, जो बंधुआ मजदूरी होता है, जो पहले आज़ादी के समय आप इस तरह की चीज़ों को देखे होंगे, सुनते होंगे और पढ़े भी होंगे, सो इसको भी जो हमारा संविधान है उसको प्रोहिबिट करता है, ठीक, ओके। और article 24 is the another article of this group right and exploitation. So article 24 कहता है कि prohibition of child labour, that is no child below age of 14 years of age shall be employed to work. 14 साल के किसी आयु के कम बच्चों को आप कभी भी जॉब पे नहीं रख सकते हैं, ये जो है आर्टिकल 24 कहता है, ये जो है आर्टिकल 24 कहता है, ठीक है। <coughs> यस, तो now we have the new set of articles of right, that is right to freedom of religion. तो इसको हम लोग एक और नाम से जानते हैं, लोकतंत्र की पहचान, हॉलमार्क ऑफ डेमोक्रेसी। तो कभी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि हॉलमार्क ऑफ डेमोक्रेसी किसको कहा जाता है, तो क्या हो जाएगा, आर्टिकल 25 से 28, जो कि धर्म का जो स्वतंत्रता का अधिकार है आपको देता है, ठीक है। सो आर्टिकल 25 क्या कहता है, 25, 26, 27, 28, चार आर्टिकल्स हैं हमारे पास। हम देखते हैं कि चारों आर्टिकल जो हैं वो क्या कह रहे हैं। सो आर्टिकल 25 क्या कह रहा है, आर्टिकल 25 कह रहा है कि freedom to freely profess, practice and propagate conscience and religion, ठीक है। मतलब अंतःकरण और धर्म को अबाध्य रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता। मतलब आप अपने किसी भी धर्म को अपने फ्री माइंड से फॉलो कर सकते हो, इसमें कोई भी रिस्ट्रिक्शंस नहीं होगी, ठीक है। आर्टिकल 26 कहता है the freedom to manage religious affairs, ठीक है। मतलब धार्मिक कार्यों को का जो प्रबंधन है उसको करने की जो क्षमता है वो भी आपको होगी, इसमें भी कोई हस्तक्षेप नहीं होगा, ठीक है। आर्टिकल 27 कहता है freedom from taxation for promotion of religion, मतलब धार्मिक कार्यों के लिए कर की स्वतंत्रता है, ये भी आपको जो प्रोविजन है ये आपका एक फंडामेंटल राइट है, ठीक है। Freedom from taxation for promotion of religion, धर्म का जब प्रमोशन होगा तो वहाँ पे टैक्सेशन से फ्रीडम होगी। Then the article 28 talks about freedom as to attendance at religious instruction और religious worship in certain educational institution. क्या कहता है आर्टिकल 28 बताइए। तो आर्टिकल 28 कह रहा है कि सरकारी शैक्षिक संस्थानों में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना में उपस्थित होने के संबंध में जो स्वतंत्रता है उसकी बात करता है अनुच्छेद 28।
ठीक है, मतलब किसी भी सरकारी शैक्षिक संस्थान में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना में आप उपस्थित हो सकते हैं, इससे आपको कोई नहीं रोकेगा। So it has been mention in under article 28 of the constitution. Clear है? तो ये जो चारों आर्टिकल हैं, it belongs to freedom of religion, that is also called hallmark of democracy under article 25 to 28, under article 25 to 28। ठीक है, क्लियर है, समझ में आ रही चीजें? Okay, so now we have another set of article under article 29 to 30, under article 29 to 30, और ये जो है वो है आपका एजुकेशनल एंड कल्चरल राइट्स। ठीक है, ये है आपका शैक्षिक और सांस्कृतिक अधिकार, शैक्षिक एंड सांस्कृतिक अधिकार। ठीक है, तो आर्टिकल 29 एंड 30, यहाँ पे केवल दो आर्टिकल है, 29 एंड 30। ठीक है, सो यहाँ पे 29 जो आर्टिकल है वो क्या बात कर रहा है देखते हैं। यस, क्या कह रहा है? तो एजुकेशनल एंड कल्चरल राइट्स की बात हो रही है, शैक्षिक और सांस्कृतिक राइट की बात हो रही है। और यहाँ जो आर्टिकल 29 है वो कह रहा है कि protection of interest of minorities, जो भी अल्पसंख्यक हैं उनके हितों का जो संरक्षण है उसके बारे में जो प्रोविजन है वो आर्टिकल 29 में मेंशन है। ठीक है, then comes the article 30, right of linguistic and religious minority to establish, conserve and administration their educational institution. ठीक है, आर्टिकल 30 कह रहा है, आर्टिकल 29 समझ गए आप लोग, जो इंटरेस्ट है माइनॉरिटीज की उसके प्रोटेक्शन की बात हो रही है। अनुच्छेद 30 है क्या कह रहा है? अनुच्छेद 30 कह रहा है कि भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यकों को, भाषाई मतलब जो लैंग्वेज है और जो रिलीजियस बेसिस पे दोनों जो अल्पसंख्यक हैं उनको अपने शैक्षिक संस्थानों की स्थापना, मतलब वो अपना एजुकेशन इंस्टीट्यूशन एस्टेब्लिश कर सकते हैं, उसका संरक्षण मतलब प्रोटेक्शन और उसका एडमिनिस्ट्रेशन का जो अधिकार है वो उनको होगा, और ये आर्टिकल 30 जो है ये अधिकार उनको देता है। ठीक है, आर्टिकल 30 जो है ये अधिकार उन माइनॉरिटीज़ को देता है कि अपने शैक्षिक संस्थानों का वो संरक्षण कर सकते हैं, स्थापना कर सकते हैं और उसका प्रशासन भी कर सकते हैं। ठीक है, क्लियर है? Okay, so right to constitutional remedies, और ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ है ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और इसके बारे में बी आर अंबेडकर ने बहुत सारी पॉजिटिव चीज़ें कही हैं। बी आर अंबेडकर कहते थे कि अगर आर्टिकल 32 नहीं होगा तो बाकी जो फंडामेंटल राइट्स हैं उसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं रह जाएगा। ठीक है, सो आर्टिकल 32 क्या कहता है? आर्टिकल 2 कहता है कि right to remedies for the enforcement of fundamental rights using the five writs.
ओके, तो अंडर आर्टिकल 32 सुप्रीम कोर्ट, आर्टिकल 26 मतलब high court. B R Ambedkar term article 32 as the heart and soul of the constitution of India. मैंने आपको पहले भी ये क्लासेस में बताया है कि बी आर अंबेडकर ने, अभी भी बताया, बी आर अंबेडकर ने आर्टिकल 32 को क्या कहा था, it is the heart and the soul of the constitution of India. मतलब इन्होंने कहा था कि भारत का संविधान का हृदय और आत्मा है अनुच्छेद 32। क्यों? क्योंकि ये आपको अधिकार देता है कि आपके फंडामेंटल राइट, आपके मूल अधिकार का जब उल्लंघन होता है तो आप सर्वोच्च न्यायालय अप्रोच कर सकते हैं। ठीक है, सो फाइव रिट्स जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट इशू कर सकता है अंडर आर्टिकल 32 और हाई कोर्ट अंडर आर्टिकल 226। ठीक है, ये हम समझ गए। और आइए अब आगे देखते हैं। सो आर्टिकल 32 के बारे में मैं पहले भी आपको बहुत पढ़ा चुका हूँ। So article 32 is very important article, very very important article, क्योंकि it provides you the power to approach the Supreme Court in case जब आपका अधिकार का उल्लंघन होता है तो आप सर्वोच्च न्यायालय अप्रोच कर सकते हैं। ठीक है, और इसको कहते हैं हम लोग संवैधानिक उपचारों का अधिकार। मतलब संवैधानिक तरह से हमारे जो लोग हमारा संवैधानिक जो हमारा पावर है, जो हमारा राइट है, उसको उल्लंघन करेंगे तो उसके उपचार का जो तरीका जो है वो आर्टिकल 32 में मेंशन है, आर्टिकल 32 में मेंशन है। ठीक है, यस। सो जो पांच तरह के जो रिट्स हैं उनके बारे में थोड़ा देखते हैं। ये जो रिट्स हैं सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जारी करता है। जब भी हम supreme court high court approach करते हैं तो ये जो रिट्स है ये कोर्ट जारी करता है। ठीक है, तो, तो पहला जो रिट्स है वो है हैबस कॉर्पस। हैबस कॉर्पस का मतलब होता है it is a Latin term which means you shall have the body, you shall have the body. ठीक है, ये जो है हैबस कॉर्पस, ये जो है ये सुप्रीम कोर्ट रिलीज करती है और जो भी जो जो रिट है, जो फंड, जो फंडामेंटल राइट है उसके उल्लंघन के जब उसका उल्लंघन होता है तो सुप्रीम कोर्ट जब आप अप्रोच करते हैं तो ये जो हैबस कॉर्पस है, जो अथॉरिटीज़ हैं उनको ये जारी करता है। ठीक है, तो जो हैबस कॉर्पस है इसका मतलब याद रखिएगा, you shall have the body इसका मतलब होता है। और उसके बाद है mandamus, it means we command. Mandamus का मतलब होता है वी कमांड, वी मतलब सुप्रीम कोर्ट कहती है कि वी कमांड। ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। देन प्रोहिबिशन, प्रोहिबिशन का मतलब होता है टू फॉरबिड, टू फॉरबिड, ठीक है, to forbid. And then the next writ is certiorari, it means to be certified और to be informed, to be certified और to be informed. And the next writ is quo warranto. Quo warranto का अर्थ होता है it means by what authority और वारंट्स। ठीक है, ये अथॉरिटीज जो होते हैं उसको ये रिट जारी होती है। ठीक है, जैसे क्वारंटो जारी कर दिया मतलब पूछा जाएगा किस अथॉरिटी से तुमने इस पर्सन को अरेस्ट किया है या इसको बंधक बनाया है या इसको रखा हुआ है। तो ये सारे जो रिट्स हैं वो सुप्रीम कोर्ट और बाकी कोर्ट्स हैं वो जारी करता है। ठीक है।
क्लियर है? ये सारे रेट्स याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन कौन से रेट्स का क्या मतलब होता है, तो ये सारे रेट्स के साथ ये जो टर्म है ये सब लिखा हुआ है, ये सब आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। ये सारे फैक्टर जो है ये याद कर लीजिएगा, मैं यहाँ इंपॉर्टेंट लिख देता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्लियर है? Okay, so let's read some important facts, कुछ जो इंपॉर्टेंट तथ्य हैं उनको देखते हैं। सो आरटीआई एक्ट से रिलेटेड एक फैक्ट है। RTI act, it is an revolutionary act that aims to promote transparency in government institution, came into existence in 2005। RTI act जो है वो कब आया था? वो आया था 2005 में। After sustained effort of anti corruption activities basically empower citizen to question the government, basically empower the citizen to question the government. तो राइट टू इंफॉर्मेशन जो है वो बेसिकली अपने सिटीजन को ये अधिकार देता है कि अपने सरकार को आप ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो यह एक क्रांतिकारी अधिनियम है जिसका उद्देश्य जो है सरकारी संस्थानों में पारदर्शिता, ट्रांसपेरेंसी को बढ़ावा देना है। ये वर्ष 2005 में अस्तित्व में आया था और भ्रष्टाचार विरोधी कार्यकर्ताओं के निरंतर प्रयासों के बाद यह मूल रूप से नागरिकों को सरकार से सवाल करने का जो अधिकार है वो देता है, ठीक है। ये जो अधिकार है वो देता है। क्लियर है? यस, राइट टू वोट देखते हैं। So the right to vote is guaranteed by the Constitution of India under Article 326 of the Indian Constitution. The 61st Constitutional Amendment of 1988 reduced the voting age for election of Lok Sabha and state on assembly bodies from 21 to 18। ये क्यों यहाँ मेंशन कराया मैंने, ये स्लाइड क्यों आपके लिए बनवाया मैंने? ये इसलिए बनाया क्योंकि ये जो क्वेश्चन है ना, ये वाला, ये एग्जाम में मैंने कितनी बार देखा है कि आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। ये जो चीज़ है कि किस अमेंडमेंट के थ्रू जो वोटिंग राइट है वो 21 से 18 कर दिया गया, ये सवाल जो है आपसे एकदम पूछा गया है। हमेशा याद रखना sixty first in 1988, sixty first in 1988, इसको बिल्कुल आप लोग याद रखना, ये जो है आपसे ज़रूर पूछा जाएगा आपके आने वाले एग्जाम में। 21 से 18 वर्ष कर दिया गया था 1988 में इकसठवें संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत, इकसठवें जो संवैधानिक संशोधन है उसके अंतर्गत जो है ये काम कर दिया गया था, ठीक है। Yes, right to education act जो 2009 में पास हुआ, इसके बारे में देखते हैं। तो राइट टू एजुकेशन एक्ट जो है is provided free and compulsory education, free and compulsory education to children in 2009 and enforce it as a fundamental right under article 21A। मतलब ये जो चीज़ है ना, इसको फंडामेंटल राइट बना दिया गया, मतलब जो छोटे बच्चे हैं उनका ये मूल अधिकार हो गया कि उनको शिक्षा मिले, और अगर इसका उल्लंघन होता है तो इट इज़ अ जस्टिसेबल, वो छोटे बच्चे अप्रोच कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट अंडर आर्टिकल 32 और हाई कोर्ट अंडर आर्टिकल 226।
ठीक है। So right to education is a fundamental right, ठीक है, ये एक मूल अधिकार है, आपको बिल्कुल याद रखना है, ठीक है। 21 ए के अंतर्गत ये जो ये जो राइट है ये 21 ए के अंतर्गत क्या है, एक मूल अधिकार बन चुका है, ठीक है। ओके, तो सस्पेंशन ऑफ फंडामेंटल राइट, जो फंडामेंटल राइट है वो कैसे सस्पेंड होगा ये थोड़ा सा हम लोग देखते हैं, ठीक है। जो फंडामेंटल राइट्स है वो कैसे सस्पेंड हो सकता है इसका देखते हैं। तो देखिए कहता है when the president makes a proclamation of emergency under article 352, article 352 का जो इमरजेंसी है वो हमने बताया था। Article 352 talks about national emergency, यहाँ लिखता हूँ मैं नेशनल इमरजेंसी, ठीक है। तो ये कह रहा है कि जब राष्ट्रपति अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत आपातकाल की घोषणा करता है तो अनुच्छेद 19 के तहत गारंटीकृत सभी छह स्वतंत्रता के जो अधिकार हैं स्वचालित रूप से निलंबित हो जाते हैं। क्या समझे? मतलब अगर राष्ट्रपति प्रोक्लेम करता है कि भारत में राष्ट्रीय आपदा आ चुकी है तो उस केस में, उस समय में, उस स्थिति में जो आर्टिकल 19 के अंदर जो फ्रीडम वाले राइट हैं वो सारे क्या हो जाएंगे, ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाएंगे। उसको सस्पेंड करने की जरूरत नहीं होती है, वो ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाएंगे। तो कभी भी आपसे अगर प्रश्न पूछा जाए कि अगर राष्ट्रपति तीन सौ बावन को लागू करता है तो कौन से वो अधिकार हैं जो सस्पेंड हो जाएंगे ऑटोमेटिकली, तो क्या हो जाएगा आपका आंसर? आपका आंसर हो जाएगा आर्टिकल 19 वाले वो जो छः वो राइट हैं वो, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है, आप सोचिए जब नेशनल इमरजेंसी लगता है मतलब जरूर ये निश्चित है कि जो देश है उसमें कुछ गड़बड़ी है, या तो एक्सटर्नल कुछ एग्रेशन हुआ है या इंटरनल कुछ प्रॉब्लम हुआ है, तभी तो नेशनल इमरजेंसी लगता है। उस स्थिति में आप कहो कि मैं कहीं जाऊंगा, मैं असेंबली बनाऊंगा, मैं कहीं घूमूंगा, मैं कहीं घर बनाऊंगा, तो ये पॉसिबल नहीं है। इसलिए उस स्थिति में आर्टिकल 19 वाले राइट को, जिसमें आपको ये सब अधिकार दिए गए हैं घूमने का, अपना असेंबली बनाने का, आपको घर कहीं भी बनाने का, कोई भी जॉब का, तो वो सस्पेंड हो जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या है, the president can suspend other fundamental rights also through specific orders. क्या कह रहा है, the president can suspend other fundamental rights also through specific orders, but these orders must be approved by the parliament. ठीक है, लेकिन ये जो ऑर्डर्स हैं वो पार्लियामेंट के द्वारा अप्रूव होने चाहिए। मतलब आर्टिकल 19 जो है वो ऑटोमेटिकली आपका क्या हो जाएगा, वो ख़त्म हो सकता है, लेकिन उसके अलावा जो बाकी आर्टिकल्स हैं, जो बाकी राइट्स हैं वो हैं, वो तब ख़त्म होंगे जब पार्लियामेंट जो है उस चीज़ों को अप्रूव करेगा। सो During a national emergency article 20 and 21 cannot be suspended. मैंने आपको पहले ही बताया था जब क्लास स्टार्ट किया था कि आर्टिकल 20 और 21 के अंतर्गत जो राइट्स हैं वो कभी भी सस्पेंड नहीं होते हैं, क्योंकि ये आपका जीने का अधिकार है और इस राइट को सस्पेंड करने का कोई भी तुक या वो जो है एक, एक जो नेचुरल जो प्रोविजंस है वो समझ में नहीं आता है। It is not obvious that article 20 और 21 कैन बी सस्पेंडेड। ठीक है, so this is the lecture of today. आज के लेक्चर में हमने इतना देखा, हमने समझा फंडामेंटल राइट्स के बारे में, हमने देखा कि कौन कौन से जो राइट्स हैं वो फंडामेंटल राइट्स हैं। हमने फंडामेंटल राइट्स में अलग अलग जो ग्रुप ऑफ राइट्स है उसको पढ़ा। उसके अलावा हमने कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ के बारे में पढ़ा। जब भी आपका फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन होता है, आपका मूल अधिकार का उल्लंघन होता है, तो याद रखिएगा आर्टिकल 32 के थ्रू आप सुप्रीम कोर्ट अप्रोच कर सकते हैं डायरेक्ट, और आर्टिकल 22 2 6 के थ्रू आप अप्रोच कर सकते हैं हाई कोर्ट। ठीक है, तो ये जो आर्टिकल है वो आपको अधिकार देते हैं कि आप सुप्रीम कोर्ट जाइए, और सुप्रीम कोर्ट क्या करती है, सुप्रीम कोर्ट जो है वो रिट्स जारी करती है आपके लिए, आपके फेवर में, और वो पूछती है कि आपने इनका जो राइट है इस सिटीजन का, उसका क्यों उल्लंघन किया है। ठीक है, so I hope things are very much clear और आप इस वीडियो लेक्चर्स को एंजॉय कर रहे होंगे। प्लीज़ बहुत दिल से पढ़ाई कीजिए, और अगर आप कंसिस्टेंसी से इस वीडियो लेक्चर को देखोगे तो मैं पुनः विश्वास दिलाता हूं आपको कि आपका जो कोर्स है वो बहुत समय से अच्छे से कंप्लीट होगा और आपका जो सिलेबस है वो भी आप बहुत अच्छे से कंप्लीट कर पाओगे। Do not worry about the material. मैं जो भी मटेरियल यहाँ पीपीटी के फॉर्म में आपको पीडीएफ में प्रोवाइड करा रहा हूँ उसको आप कवर करो, एंड आई होप कि you will cover the things very beautifully. Okay, so let's end the class here. I hope you will learn the things what I have taught you. मैंने आपको जो भी बताया है, जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताया है, उसको आप प्लीज़ अच्छे से मेंशन करना, अच्छे से समझना। जो भी मैंने आर्टिकल के सामने इंपॉर्टेंट लिखा है वो सारे चीज़ों को आप ध्यान से देखना, अदरवाइज अगर आप उसको रिवाइज नहीं करोगे तो आप उसको निश्चित ही भूल जाओगे। ठीक है, सो प्लीज़ सारे पीडीएफ को रिवाइज कीजिएगा और बहुत जल्दी हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Till then please take care, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए और पढ़ाई करते रहिए बहुत मन लगा के। Thank you so much.